तो जिन छात्रों को ये डर था कि कहीं cut off इस बार ज़्यादा तो नहीं जाएगी, तो आप सभी के लिए राहत भरी खबर आ गई है। स्टेट वाइज और कैटेगरी वाइज में आपको बिल्कुल सटीक यहाँ पर cut off दिखाने वाला हूँ, जो इस बार 2023 की परीक्षा में लागू हो सकता है। और यहाँ पर हमने एक पोल भी किया था जिसमें हमने पूछा था कि आप सभी छात्र कितने क्वेश्चन करके आए हैं। तो 80 में से यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 40 से 50 क्वेश्चन करने वालों की संख्या 51 परसेंट है, यानी लगभग आधे से ऊपर छात्र जो है वो 40 से 50 तक ही क्वेश्चन किए हैं। तो इसका मतलब सबका मार्क्स जो है वो 100 तक जा रहा है। तो यहीं से हम अनुमान लगा सकते हैं कि cut off इस बार बहुत ही कम जाएगा। अब चलते हैं मेन पॉइंट पर, cut off कितना जाएगा। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले शुरू करते हैं अंडमान निकोबार से। यहाँ पर जो ओबीसी का cut off है 36 रहने वाला है, एससी का दिया है हमने, एक्स दिया है और बाकी सभी का यहाँ पर हमने दिया है, आप लोग देख सकते हैं। आंध्र प्रदेश का उनचास है, फिर यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश का 35, असम का 44, बिहार का 75, छत्तीसगढ़ का चौवन बावन और चंडीगढ़ का चौवन है और दादर एवं नगर हवेली का 35 है, दमन एवं दीव का सैंतीस है और यहाँ पर दिल्ली का अड़सठ, गोवा का 35, गुजरात का छियालीस, हरियाणा का 80, हिमाचल प्रदेश का छाछठ, जम्मू कश्मीर का तिरालीस, झारखंड का बासठ, कर्नाटक का बयालीस, केरल का पैंतीस और लक्षद्वीप का बासठ, मध्य प्रदेश का सड़सठ, महाराष्ट्र का पचपन, मैनपुरी का जो है तिरालीस और यहाँ पर मगसिया का पैंताल पैंतीस दिया है। और आगे हमें आपको दिखा दे रहे हैं जो मिजोरम का पैंतीस, नागालैंड का चौवालीस, उड़ीसा का छियालीस, पुडुचेरी का पैंतीस, पंजाब का जो है चौवन है यहाँ पर, राजस्थान का अठहत्तर, सिक्किम का पैंतीस, तमिलनाडु का पैंतीस है, तेलंगाना का छियालीस है, त्रिपुरा का बयालीस, उत्तर प्रदेश का सेवेंटी सेवन है, उत्तराखंड का सिक्सटी सेवन, वेस्ट बंगाल का फिफ्टी थ्री रहने वाला है इस बार का cut off.